तो इस वीडियो के अंदर में बात करूंगा IQ के और एक स्मार्टफोन के बारे में जैसे के आपने थमनेल में देखी लिया होगा यह है IQ7 Pro यह जो स्मार्टफोन है इसे मुकल सर्मा ने स्पोर्ट किया है इंडिया के IMEI डेटावेस पर वहाँ पर यह स्मार्टफोन IQ7 Pro के नाम से रेजिस्टर हुआ है तो इस स्मार्टफोन के बारे में हमें पहले कुछ भी ऐसे लेग वगएरा देखने को नहीं मिला था और अचानक से अभी मुकल सर्मा ने IMEI डेटावेस पर इस स्मार्टफोन को स्पोर्ट किया तो थाड़ा सप्राइजिंग कर दिया है IQ ने सभी को क्योंकि अभी हाली में दो स्मार्टफोन लांच किया था उन्होंने IQ7 और IQ7 Legend और इसके अंदर बीच में एक स्मार्टफोन निकल के आता है जो कि है IQ7 Pro तो वैसे कोई प्रोसेसर छुट गया है कि आज जो कि इस स्मार्टफोन के अंदर हमें देखने को मिलेगा तो वैसे मुझे लगता है कि हो सकता है यहां पर हमें Diamond City का 1200 या फिर 1100 इन दोनों में से किसी एक प्रोसेसर के साथ IQ7 Pro स्मार्टफोन इंडिया में लाँच किया जा सकता है और एक सप्राइजिंग वाली बात यह है कि इस स्मार्टफोन चाइना के अंदर भी लाँच नहीं किया गया है तो क्या यह स्मार्टफोन स्पेसली इंडिया के लिए आएगा तो बहुत सारे सवाल इस स्मार्टफोन के बारे में निकल के आते हैं लेकिन अभी हमें इस स्मार्टफोन के बारे में जादा कुछ पता नहीं चला है जैसे ही आगे future में हमें बहुत सारे leaks इस smartphone के related मिलना सुरू होंगे तभी हम इस smartphone के बारे में और details में बात करेंगे लेकिन ये जो वीडियो था आप लोगों के साथ बस एक छोटा सा information शेयर करना था कि आपको future के अंदर IQ7 Pro के नाम से एक smartphone launch होते हुए देखने को मिलेगा अगर ये smartphone IMEI database पर certified हुआ है इसका मतलब हमें एक दो महिने के अंदर ये smartphone देखने को मिल सकता है तो चलिए wait कीजिए और भी certification site हैं वहाँ पर भी ये smartphone list होते हुए हमें देखने को मिलेगा तभी थोड़े बहुत specification हमें clear होते हुए देखने को मिलेंगे तो तभी और details में मैं आपको इस smartphone के बारे में बताऊंगा इस वीडियो के अंदर बस इतना ही information था आपको ये वीडियो अगर पसंद आया है या फिर informative लगा है तो चैनल को subscribe कर लो और एक like कर लो जिस तरह मुझे motivation मिलेगा इसी तरह के और भी अच्छे वीडियो बनाने के लिए मैं मिलता हूँ आपको next वीडियो के अंदर कुछ ऐसा ही informative वीडियो के साथ तब तक के लिए bye and take care